ज्ञान, चरित्र, गुणों की त्रिवेणी है Kavya Sarita. प्रतिभा के प्रसूनों की वेणी है Kavya Sarita. आओ करें अवगाहन इसके पुनीत जल में, प्रेमिल मुस्कानों की श्रेणी है Kavya Sarita. Kavya Sarita. ओम शांति। उपस्थित बहनों और भाइयों, Kavya Sarita के इस एपिसोड में हम ब्रह्मा कुमारीज की भूतपूर्व चीफ दादी जानकी को समर्पित काव्य पाठ का आगाज करने जा रहे हैं। चूंकि दादी जानकी विश्व की सर्वाधिक स्थित प्रज्ञ, स्थित प्रज्ञ, प्रज्ञावती महिला थीं और उन्हें पूरे विश्व ने दादी के संबोधन से इसलिए पुकारा क्योंकि दादी शब्द में ही ममत्व छुपा हुआ है, दादी शब्द में अपनापन छुपा हुआ है। वे धरती पर ईश्वर का रूप होती माँ, अंधेरों के साए में धूप होती माँ, माँ नहीं होती तो जग भी नहीं होता। तो माँ की आराधना होती है दादी जानकी के नाम में। रामचरितमानस के सुंदर कांड में एक चौपाई आती है। चौपाई में लिखा है कि राम दूत मैं मातु जानकी और सत्य शपथ करुणा निधान की। तुलसीदास जी कहते हैं कि जानकी नाम का अर्थ ही ये है कि जो अंधकार को दूर करके प्रकाश के झरने को प्रवाहित कर दे, वो जानकी कहलाती है। तो ऐसी दादी जानकी को समर्पित आज की Kavya Sarita के इस, इस एपिसोड में हमारे बीच पांच बहन भाई कुल मिलाकर उपस्थित हैं। मैं इधर से परिचय का सिलसिला शुरू करता हूं। तारुफ की पहली पायदान पर जो विराजित हैं वो है ब्रह्मा कुमारी राजयोगिनी बहन मनोरमा जी, जो हमारे बीच प्रयाग से पधारी है। प्रयाग को तीर्थराज कहते हैं। तो तीर्थ, एक तीर्थ से दूसरे तीर्थ में, यानी कि तीर्थ राज से spiritual capital of the world Mount Abu में दीदी पधारिए। तो दीदी आपका बहुत बहुत स्वागत है, वंदन है, हार्दिक अभिनंदन है, welcome है, इस्तकबाल है। और दीदी के पास जो दूसरी बहन बैठी हैं वो भरतपुर से हमारे बीच आई हैं और उनके नाम में ही प्रेम है, उनके काम में भी प्रेम है, उनकी वाणी में भी प्रेम है, उनकी नज़रिए में भी प्रेम है, उनकी निगाह में भी प्रेम है, उनके चलन में भी प्रेम है। कुल मिलाकर वो प्रेम की गंगोत्री है। तो प्रेम की गंगोत्री यानी सुर सरी सम सब कह हित हुई, कीरति भनित भूत भल सोई। तुलसीदास जैसा कवि रामचरितमानस में फिर लिखता है। तो प्रेम बहन, आपका प्रेम पूर्वक दादी जानकी की स्मृति में आयोजित, दादी जानकी को समर्पित इस एपिसोड में हार्दिक वंदन है, स्वागत है, अभिनंदन है। और इधर से मैं सिलसिला शुरू करूं तो सबसे पहले भरतपुर के भाई निर्मल जी से आपका परिचय करवाना चाहूंगा। निर्मल जी का जैसा कि आप स्क्रीन पर चेहरा देख ही रहे होंगे, उनकी निर्मलता उनके चेहरे से भी प्रकट होती है, उनकी वाणी से भी प्रकट होती है और उनके आचरण से भी प्रकट होती है। और ऐसा कहते हैं कि जो निर्मल मन का व्यक्ति होता है, ईश्वर उसके सबसे करीब होता है। तो ईश्वरीय विश्वविद्यालय में शायद वो इसीलिए पहुंचे हैं क्योंकि निर्मल मना होने के कारण वो ईश्वर के बेहद करीब हैं। उनके पास बैठे हैं आदरणीय बीके सतीश भाई जी, जो माउंट आबू के मधुबन से, जिसे आप सब अच्छी तरह भली भांति जानते पहचानते समझते हैं, उसकी परिभाषा को यहां पर अंकित और टंकित करने की कोई जरूरत नहीं है। ऐसे सतीश भाई जो ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के आनंद बख्शी हैं। आनंद बख्शी यदि एक विषय वर्ग के गीतों को लिखने का सर्वाधिक गीत लेखन का रिकॉर्ड उनके नाम पर दर्ज है, तो वैसा ही ब्रह्मा कुमारी मिशन में सतीश भाई के नाम वो रिकॉर्ड दर्ज होना चाहिए। और उनके पास बैठे हैं श्री हरिओम जी हैं। हरिओम शब्द सुनो तो ऐसा लगता है कि कोई यज्ञ हो रहा हो और यज्ञ में समिधा समर्पित करके ओम भूर्भुवाय सम, ओम भूपते नमः, ओम गणपति नमः कह के हम जब समिधाएं समर्पित करते हैं तो ओम में सारी सृष्टि समाहित होती है। तो ऐसे हरि ओम जी, आप तो हरि भी हैं और ओम भी हैं और दोनों मिल जाए भाई साहब तो तो भाई साहब वो सोने पर सुहागा है। दीदी हरि व्यापक सर्वत्र समाना भी हमारे यहाँ कहते हैं। और ओम नमः शिवाय का जब हम मंत्र जाप करते हैं तो ओम में तो सारी सृष्टि का कण कण समाहित हो जाता है। तो ऐसे हरिओम भाई का सहित इन पांचों बहनों और भाइयों का मैं प्रोफेसर राजीव शर्मा इंदौर से हार्दिक स्वागत करता हूं, वंदन करता हूं, अभिनंदन करता हूं। और एक दोहे से दादी की स्मृति में समर्पित, दादी की यादों को समर्पित इस काव्य के गुलदस्ते की शुरुआत करना चाहता हूं। दीदी, चूंकि आप का मानस पर खासा चिंतन मनन शोधन परिशोधन रिसर्च वर्क है। आप दो चार डीलिट और पीएचडी वालों से तो अधिक ही कम से कम रामचरितमानस के संबंध में उनकी विद्वता से, उनके विदुषी होने से मैं परिचित हूं। तो यहाँ पर मेरी छोटी छोटी बहनें बैठी है। बेटा मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर की कोई क्लास में हूँ। तो मैं तुमसे बात शुरू करता हूँ। अच्छा तुम सब देखो बेटा, कोई हंस रही है, सारे उनके दंतावली मुझे दिख रही है, कोई एक बच्ची ने पीछे हाथ भी जोड़ रखे हैं। तो मुझे एक दोहा ध्यान आ गया भाई साहब, और कविता का चमत्कार देखिएगा, इससे बढ़िया मुझे नहीं लगता दीदी की कविता का चमत्कार और भी होते होंगे, लेकिन मेरी जानकारी में ये एक बड़ा बढ़िया प्रयोग है। और दोहा ये है कि चार मिले चौसठ खिले और बीस रहे कर जोड़। चार मिले चौसठ खिले, बीस रहे कर जोड़, और प्रेमी से प्रेमी मिले, खिल गए सात करोड़। अब अब आज तालियां अब बजनी चाहिए, तालियां तालियां अब अब यानी अगली पंक्ति पर बजनी चाहिए। और बात यह है भाई साहब कि हम तो प्रेमी हैं, भगवान शिव के प्रेमी हैं, ब्रह्मा बाबा के प्रेमी हैं, ये सारी बेटियां, सारे भाई, ये सब बैठे हैं, विवेक भाई, दीदी, ये भी प्रेमी हैं, ये भी ब्रह्मा बाबा के प्रेमी हैं, ये भी शिव बाबा को प्रेम करते हैं। तो दोहा कह रहा है कि चार मिले, चार क्या मिले भैया? भाई दो मेरी आंखें, दो प्रेमी की आंखें, ये दो और दो मिलकर दो दूनी चार हो गई, तो चार आंखें मिली, तो चार मिले, चौसठ खिले, तो चौसठ क्या खिले भाई? मैं हंसा, मेरे बत्तीस दांत दिखे, उधर से बहन हंसी, भाई हंसा, उनके बत्तीस दांत दिखे, तो चौसठ खिल गए। चार मिले और चौसठ खिल गए, और बीस रहे कर जोड़, और बीस भाई मतलब पांच उंगली इधर मेरी, पांच इधर, दस मेरी, दस उधर से, तो दस और दस बीस, तो बीस कर जोड़ रहे हैं। देखिए क्या बढ़िया गणित में साहित्य का प्रयोग हुआ है। चार मिले चौसठ खिले, बीस रहे कर जोड़, और प्रेमी से प्रेमी मिले तो खिल गए सात करोड़। अब ये सात करोड़ क्या लफड़ा है भैया, ये बड़ी समझने वाली बात है। साइंस कहता है कि इंसान के शरीर में, एक इंसान के शरीर में रोम छिद्रों की, रोम की संख्या साढ़े तीन करोड़ होती है। तो सात करोड़ यानी दोनों के रोम पुलकित हो गए आमने सामने वालों के, तो सात करोड़ हो गए। तो अब दोहे का मजा लो कि चार मिले चौसठ खिले, बीस रहे कर जोड़, और प्रेमी से प्रेमी मिले तो खिल गए सात करोड़। तो ऐसे सात करोड़ रोमों को यहां पर वैसा खिलते हुए हम दादी जी को समर्पित इस एपिसोड में देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं। हालांकि क्रम उनका नहीं है जिन्हें मैं यहाँ पर आमंत्रित कर रहा हूं, क्योंकि इस मंच पर वो सबसे वरिष्ठ है, सर्वाधिक ज्ञान में उन्होंने अपना समय हम लोगों की तुलना में व्यतीत किया है। मगर चूंकि वो दादी जानकी जी के साथ में रही, लंबे समय तक साथ में रही, उनकी विशेषताओं से, उनके गुणों से जो भली भांति परिचित थे, निश्चित तौर पर वो मनोरमी होगी, क्योंकि दादी से जो परिचय हो जिसका वो मनोरमी होगी, और दादी से जिसका ज्यादा सघन परिचय हो तो फिर वो मनोरमा होगा। तो वो मनोरमा है, वो दीदी मनोरमा है, तो मैं उन्हें आमंत्रित कर रहा हूं। और चूंकि वो रामचरितमानस की बड़ी प्रेमी है दीदी, तो अब मैं आपको कह रहा हूं कि नव कंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम, तो जो जिनके दीदी को देखें आप तो भाई साहब उनके नेत्र में ज्ञान कमल दिखेंगे, उनके कंज लोचन उनके हाथ में ज्ञान कमल दिखेंगे, कंज मुख कर उनके मुंह पर ज्ञान कमल दिखेगा, कंजारुणम पूरा का पूरा शरीर ही जिनका कमलमय है यानी ज्ञानमय है। मैं ऐसी मनोरमा दीदी को आमंत्रित कर रहा हूं, आप इस साहित्यिक सन्नाटे को तोड़ें, अपने हाथों को जहमत दें और जोरदार तालियों के साथ आदरणीय दीदी का स्वागत करें, वंदन करें, अभिनंदन करें। आइए दीदी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप दादी जानकी के संग रहिए, यही हमारे लिए गौरव की बात है कि हम उन्हें इतने करीब से देख पा रहे हैं जिन्हें दादी का सानिध्य मिला। वेलकम दीदी।
बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ सर्वप्रथम तो godlywood studio की, जिन्होंने इस Kavya Sarita को फिर से एक नया जामा पहनाया है। और ख़ास तौर से आज हमारी आदरणीय परम श्रद्धेय पूजनीय दादी जी को आज भावनाओं के समर्पण का ये कार्यक्रम संजोया है। ख़ास तौर से भ्राता राजीव शर्मा जी, जो अपने वक्तव्य के माध्यम से, अपनी विद्वता के माध्यम से सामने वाले को ज़मीं से आसमां तक पहुंचा देते हैं। तो बहुत अधिक कुछ कह गए हैं, अब मैं उस पर व्याख्या नहीं दूंगी, लेकिन उनका हृदय से शुक्रिया
जी। प्रणाम दीदी, प्रणाम दीदी।
और आज जब परम श्रद्धेय दादी जी के बारे में कुछ कहने की बात आती है, तो पूरे यज्ञ में अगर मैं ये कहना चाहूँ कि कोई हस्ती प्रज्ञा शक्ति थी तो वो दादी जानकी थी। अगर ये कहना चाहूँ कि कोई संकल्प सिद्धा थी इस यज्ञ में तो दादी जानकी थी।
जी
और अहिर्निश उनकी यादें उस बाबा को समर्पित थी। मैंने उन्हें कभी भी जुदा नहीं देखा है, कभी भी जुदा नहीं देखा।
जी जी।
और सच पूछिए तो उनके बारे में लोग कहते हैं अरे आपने क्या लिख दिया। एक बार मैंने उर्दू में कुछ लिख दिया और लिखने के बाद कुछ लोग जो मुस्लिम भाई बंधु थे उसको रिकॉर्ड कर ले गए। अब मैं तो अपने जोश में, अपने सरूर में, तो वो जजिया नवाज सब कुछ सुबह शाम उनकी जिस तरह परमात्मा था उस तरह हम लोगों के लिए दादी जी थी। आज दादी जी के प्रति कुछ भावनाएं अर्पित कर रही हूँ। मैंने देखा है कि वो जितना इस यज्ञ के संचालन में प्रखर भी थी, उपराम भी थी। श्वासों का सिलसिला कभी-कभी ऐसा लगता था थमने लगा है। लोग डॉक्टर्स कहते थे अब ये क्या होगा इसके बाद, और अगर दादी जी से ये कह दूं कि दादी पच्चीस हजार माताएं आ गई हैं, आप चलेंगी नहीं, तो भले ही वो तन शिथिल हो रहा हो, चलो।
जी दीदी, वाह वाह।
कभी मैंने उनसे सुना नहीं कि मैं कहाँ जाऊंगी, तुम देख नहीं रही हो मेरी क्या हालत है। नेवर, हमेशा सतत संलग्न।
वाह वाह
तीन दिन मुंह में पानी की बूंद नहीं गई अहमदाबाद में। दादी गुलजार जी उनसे मिलके यहाँ आई। डॉक्टर्स ने कहा आप नहीं जाएंगे, बोला नहीं मैं भी जाऊंगी, निकालो सब। कहाँ डॉक्टर्स ऐसे गर्दन झुकाए खड़े थे कि हम कुछ कर नहीं पा रहे हैं, ये तो जाने की मुद्रा में है। और कैसे उनमें चेतना लौटी और वो यहाँ आई। सीधा मंच पर मैं वहीं थी, मेरा सौभाग्य। तो मैंने कहा केवल दर्शन कराने के लिए लेके आई हूँ। और दादी जी ने दर्शन के साथ साथ उनके मन को भी प्रसन्न कर दिया। पंद्रह मिनट क्लास कराई बैठ करके।
वाह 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 वाह,
तो दादी जी दादी जी थी, उनकी ऊर्जा, उनकी शक्ति। कुछ चंद लाइनें।
स्वागत है दीदी,
मैं विराट की दीप शिखा हूँ, मैं विराट की दीप शिखा हूँ, बेहद की रहने वाली।
क्या बात है, वाह, क्या बात है, वाह।
उन्हें सीमाएं नहीं बांध पाई, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नहीं बांध पाई। मैं विराट की दीप शिखा हूँ, बेहद की रहने वाली, रहती हूँ सदा तन्हा तन्हा, कठपुतली ऊपर वाले की, कठपुतली ऊपर वाले की।
जी।
दादी जी हमेशा कहती थी करण करावन हार करा रहा है, मैं तो कर रही हूँ। तुमने देखा बेनूर मुझे, पर मैं आलोकित रही सदा। सामान्य दृष्टि से कोई देखेगा तो क्या समझेगा। तुमने देखा बेनूर मुझे, पर मैं आलोकित रही सदा। बाबा मेरा मैं बाबा की, बाबा मेरा मैं बाबा की, रहती घृत से भरपूर सदा। स्नेह छलकते ही रहता था, रहती घृत से भरपूर सदा।
जी
मैं जंगल में मंगल हो रही, हलचल में शांत रही सदा। हूँ शक्ति साधना की मूर्त, हर घटना की मैं साक्ष्य रही, है वक्त रहा बलवान सदा। हर घटना की मैं साक्ष्य रही।
जी दीदी वाह, साक्षी रही, वाह।
उनकी विशेषता थी साक्षी भाव से देखना।
जी, स्वागत है दीदी।
भैया इंदौर से हैं और इंदौर में उनका कार्यक्रम लगा हुआ था और दादी जी का प्लेन चल के नहीं दे रहा था।
हाँ जी।
भोपाल में बैठे हुए लोगों ने कहा क्या होगा, बोले कुछ नहीं होगा।
जो कल पहले हुआ वही होगा। बोला अरे बहुत सारे सिंधी एकत्र हुए दादी। बोला कोई नहीं। एक छोटी सी बहन का नाम लिया उन्होंने, कहा उसको मेरी जगह खड़ा कर दो, वो संभाल लेगी।
जी। <laughs> जी दीदी।
तो वक्त रहा बलवान सदा। मैं जंगल में मंगल हो के रही, हलचल में शांत रही सदा, हर घटना की मैं साक्ष्य रही, वक्त रहा बलवान सदा। हूँ शक्ति साधना की मूरत, हूँ शक्ति साधना की मूरत, स्थित प्रज्ञ में रही सदा, संकल्प रहा मेरे वश में, मैं स्वयं सिद्धा बनी रही सदा। मैं जग से न्यारी प्यारी हूँ। हालांकि दादी ने कभी नहीं कहा, लेकिन न्यारी रही हूँ ये वो कहती थी। मैं जग से न्यारी प्यारी हूँ, पर बाबा की प्यारी रही सदा।
जी वाह।
कमल समान पवित्र रही, विकल्पों से दूरी रही सदा, विकल्पों से दूरी रही सदा, सदा श्रेष्ठ रही।
विकल्पों से दूरी सदा। जी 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 वाह वाह।
दादी हमारे यज्ञ का कुछ और दूसरी चंद लाइन है।
स्वागत दीदी, स्वागत। वाह,
दादी हमारे यज्ञ का पर्याय बन गई, दादी हमारे यज्ञ का पर्याय बन गई, सेवा और सुमिरण का अध्याय बन गई, सेवा और सुमिरण का अध्याय बन गई।
क्या बात है,
पढ़ाती थी सुबह रोज ही जोशो खरोश से, पढ़ाती थी सुबह रोज ही जोशो खरोश से, देश और विदेश में वो पहचान बन रही।
जोशो खरोश से। वाह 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 वाह,
देती रही दिशा जो कहीं मूंझ हो जाए, कोई भी उलझ के अगर पहुंचता था, देती रही दिशा जो कहीं मूंझ हो जाए, समाधान और वरदान का एहसास हो रही।
क्या बात,
सभ्यता का वो सदा देती रही फतवा, सभ्यता का वो सदा देती रही फतवा, वक्त की मुनादी का ऐलान हो गई, वक्त की मुनादी का ऐलान हो गई।
क्या बात है दीदी, क्या बात है। वाह वाह, देती रही फतवा।
नष्टो मोहा बन के सबको दिखा दिया, नष्टो मोहा बन के सबको दिखा दिया, जीते जी कर्मातीत का वो ज्ञान दे गई, जीते जी कर्मातीत का वो ज्ञान दे गई।
जी वाह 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 वाह, क्या बात है दीदी, क्या बात।
संगम के सुहाने पल स्मृति में समेट कर, संगम के सुहाने पल स्मृति में समेट कर, करके हवाले दादियों के यज्ञ रक्षक हो गई, यज्ञ रक्षक हो गई।
वाह दीदी वाह
दादी हमारे यज्ञ का पर्याय हो गई। ओम शांति।
वाह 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 वाह। तो आदरणीय बहनों और भाइयों, मनोरमा दीदी ने दादी की विशेषताओं को लेकर बहुत प्यारी प्यारी, बहुत अच्छी और उनके अनुभवजन्य बातों को हमारे समक्ष रखा। हम मनोरमा दीदी आपके आभारी हैं इसलिए। और जहाँ तक दादी जानकी का सवाल है, मैं एक कवि के रूप में सोचता हूँ कि सूरज की लाली फूटेगी जब तक नील गगन में, सूरज की लाली फूटेगी जब तक नील गगन में, कली कली मुस्काएगी जब तक जगत चमन में, कली कली मुस्काएगी जब तक जगत चमन में, दादी ज्ञान की महकेगी बन यादों की फुलवारी, नेह डगर बन चमकेगी तब तक नीर पवन में, नेह डगर बन चमकेगी तब तक नीर पवन में। और आपने दीदी बिल्कुल सही कहा कि वक्त रहा बलवान सदा, आपकी पंक्ति जो थी, मैं इस बात को आगे बढ़ाना चाहूंगा कि वक्त यकीनन सबसे बलवान होता है। वक्त को जिसने न समझा उसे मिटना पड़ा है, वक्त को जिसने न समझा उसे मिटना पड़ा है, बच गया तलवार से तो फूल से कटना पड़ा है। वक्त को जिसने न समझा उसे मिटना पड़ा है, बच गया तलवार से तो फूल से कटना पड़ा है। और क्यों ना कितनी बड़ी हो, क्यों ना कितनी कठिन हो, हर नदी की राह से चट्टान को हटना पड़ा है। है तो एक उद्दाम सरिता थी, उद्दाम नदी थी, क्योंकि ये Kavya Sarita है ना, तो दादी जानकी भी सरिता, ये भी Kavya Sarita, सरिता से सरिता मिली तो संगम हो गया, इसलिए संगम से आई हमारे बीच मनोरमा दीदी, तो मनोरमा दीदी भी संगम का पर्याय है। तो देवियों, सज्जनों, बहनों और भाइयों, दादी जी की स्मृतियों को अपनी सुमनांजलि समर्पित करने के लिए, पुष्पांजलि समर्पित करने के लिए मैं अब जिस अगले कवि को आमंत्रित करने जा रहा हूं वो भरतपुर से हमारे बीच आया है और प्यारा भाई है, उनका नाम निर्मल भैया होता है। और जैसी कि मैंने पहले ही बता दिया कि वो यथा नाम तथा गुण है, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा निर्मल भैया मैं कि सारी धरा भी साथ दे तो और बात है। मेरा बड़ा प्यारा मित्र था कुंवर भैया, चले गया कोरोना में, वो के सारी धरा भी साथ दे तो और बात है, पर तू जरा भी साथ दे तो और बात है। सारी धरा भी साथ दे तो और बात है, पर तू जरा भी साथ दे तो और बात है। और चलने को तो एक पांव से चल लेते हैं लोग, और बेटा अब दूसरा पांव आप हो, पहला पांव मंच है, दूसरा पांव आप हो, दूसरे पांव को लगे कि पांव की पूजा हमने कर दी चरणों की, तो फिर अपने हाथों को कष्ट देना और तालियां बजाकर निर्मल भाई को बुलाना। अब अभी बेटा लाइन तो हो जान दो कि सारी धरा भी साथ दे तो और बात है, पर तू जरा भी साथ दे तो और बात है। और चलने को तो एक पैर से चल लेते हैं लोग, पर दूजा कदम भी साथ दे तो और बात है। मैं आमंत्रित कर रहा हूं निर्मल भैया को। निर्मल भैया अपने दोनों कदम लाएं, दोनों साथ दे रहे हैं आपके। माइक्रोफोन को सेट करें ताकि और बात हो जाए।
जैसा कि आप देख रहे हो, हमारे बड़े भाई राजीव जी काव्य का जो इतना अच्छा संचालन कर रहे हैं, और राजीव का दूसरा होता है कमल, तो इतनी कोमल कांत शब्दावली प्रयुक्त प्रयुक्त करते हैं, इतने अच्छे भाव प्रकट करते हैं, तो हमको लगता है कि जैसे कितनी शानदार एक जैसे कमल के ऊपर जल बहता चला जाता है, ऐसे ही सरिता भी इसी तरह से बहती चली जा रही है।
जी भैया जी,
काव्य की बहुत बहुत आपका संचालन के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आभार।
वाह वाह। नहीं भाई जी, दरअसल कमल जो है अपने ब्रह्मा कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय का बड़ा प्रतीक है दीदी।
और प्रतीक
कई जगह कमल दर्शाया जाता है और वो कि किस तरह से कीचड़ के बीच भी, कमियों के बीच भी भाई साहब, तो कमल तो आप हैं। राजीव नयन धरे धनु सायक, भगत विपति भंजन सुखदायक।
नहीं, कमल तो <laughs>
तो आपका बहुत स्वागत है भाई साहब निर्मल भैया।
स्वागत है। मैं राजीव भाई अपनी बात विलियम शेक्सपियर का जो इंग्लिश में एक कोटेशन है उससे प्रारंभ करना चाहूँगा।
वाह वाह वाह, बहुत अच्छा भैया।
The world is is a mere stage where everyone has to play its role assigned.
हम्म,
और मुझे लगता है दादी जानकी ने अपना जो इस पृथ्वी पर जो रोल निभाया वो बहुत ही बखूबी निभाया, बहुत ही शानदार तरीके से निभाया। और ऐसा बताते हैं कि घर में एक अगरबत्ती सुलगा दो तो पूरा परिवेश महकने उठता है।
वाह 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 वाह,
तो दादी तो 104 वर्ष तक इस परिवेश को महकाती रही, इस मधुबन को महकाती रही। ऐसी दादी के को मैं नमन करता हूँ, उन दादी को मैं याद करता हूँ।
बहुत अच्छा भैया, बहुत अच्छा, वाह वाह वाह,
और उनके मुझे लगा दो तीन एक दो है पढ़ूंगा मैं, उसके बाद उनकी एक मुक्तक और एक छोटी सी कविता कि दादी तेरे प्यार का दिखता और न छोर।
स्वागत है भैया। हम्म
मैं यहाँ पे आया हूँ तो मुझे लगता ही नहीं है, लेकिन हर जगह उनका दिखाई दे रहा है कि दादी तेरे प्यार का दिखता और न छोर, मधुमर में पर बरसता बारिश वन घनघोर, बारिश वन घनघोर।
हम्म,
इस पूरे परिवेश में दादी का प्यार ही यहाँ पर चल रहा है। और दादी से हमने सीखा क्या है, ये मैं आपको दो पंक्तियों में बताता हूँ कि दादी से सीखा है हमने जलकर भी मुस्काना।
स्वागत है जी,
एक दीपक की तरह प्रज्वलित रही दादी जब तक रही, कि दादी से सीखा है हमने जलकर भी मुस्काना, तेज आंधियों से लड़कर अपना अस्तित्व बचाना।
स्वागत है भैया, क्या बात, वाह,
मैंने उनके बारे में पढ़ा है तो उन्होंने कितनी मुश्किलों से वो अपने वो स्टार्टिंग में दिन दिए तो अपने अस्तित्व को बचा गई वो।
जी जी
कि तेज आंधियों से लड़कर अपना अस्तित्व बचाना, पग पग पर जब अंधकार बैठा हो जाल बिछाए, पग पग पर जब अंधकार बैठा हो जाल बिछाए, पथ आलोकित करके निर्मल सच्ची राह दिखाना, पथ आलोकित करके निर्मल सच्ची राह दिखाना।
जी, वाह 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 वाह,
तो दादी जी ने हमको जो सच्ची राह दिखाई है और उनके व्यक्तित्व में जो गरिमा थी, जो बता रहे थे स्थिति प्रज्ञ, विद्वानों ने उनके जो माइंड पे जो किया, रिसर्च की, जो खोज की और विश्व का सबसे स्थिर जो दिमाग पाया तो हमारी दादी जी का पाया।
बहुत अच्छा निर्मल जी
तो उन दादी जी के थोड़ा सा वर्णन करते हुए मैं आपकी एक कविता पेश करता हूँ, इजाज़त चाहता हूँ
जी जी, स्वागत है, स्वागत है निर्मल भैया, वाह, welcome,
कि त्याग तपस्या की मूर्त थी मिला जानकी नाम, त्याग तपस्या की मूर्त थी मिला जानकी नाम, और किया धरती को पावन धाम, किया धरती को पावन धाम।
क्या बात, वाह,
आप देख रहे हैं यहाँ पे दादी का चेहरा बार बार दिखा रहे हैं, तो कितना दिव्य उनका अनूठा रूप है।
स्वागत है भाई साहब।
आप उस पर भी थोड़ा देखें कि दिव्य अनूठा रूप धार कर जग में आई आप, दिव्य अनूठा रूप धार कर जग में आई आप, शिव बाबा की संतानों पर अमिट छोड़ दी छाप, शिव बाबा की संतानों पर अमिट छोड़ दी छाप, मानव हित के लिए हमेशा करती थी जो काम, किया धरती को पावन धाम, किया धरती को पावन धाम।
जी, क्या बात है निर्मल जी, क्या बात जी,
और देखिए उनकी जो दिनचर्या क्या थी कि नित्य साधना और योग से हर कर सभी विकार, नित्य साधना और योग से हर कर सभी विकार, शुद्ध आचरण मृदवाणी से जीत लिया संसार, शुद्ध आचरण मृदवाणी से जीत लिया संसार।
क्या बात है, क्या बात है, जीत लिया संसार।
और शांत चित्त, जिसकी मैं बात कर रहा था, शांत चित्त से प्रेम लुटाया दादी ने अविराम, किया धरती को पावन धाम, किया धरती को पावन धाम।
वाह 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 वाह, बहुत अच्छा भाई साहब।
और उन्होंने पूरी जिंदगी भर जो कार्य किया वो कार्य देखें भाई साहब।
जी जी
शिव बाबा ने ज्ञान दिया जो उसका कर विस्तार, शिव बाबा ने ज्ञान दिया जो उसका कर विस्तार, मानव हित के लिए विश्व को दिया प्रेम उपहार, मानव हित के लिए विश्व को दिया प्रेम उपहार।
जी जी, ज्ञान दिया, वाह,
और मीठी यादों में संग आती मिलने सुबह शाम। आप ये ना सोचें कि दादी जी कहीं चली गई हैं, अव्यक्त जरूर हुई हैं, लेकिन हमारी यादों में, मीठी मीठी यादों में दादी हमें सुबह शाम मिलने आती हैं कि मीठी यादों में संग आती मिलने सुबह शाम, किया धरती को पावन धाम, किया धरती को पावन धाम।
निसंदेह निसंदेह, वाह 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 वाह, स्वागत है भैया, स्वागत है।
अंतिम बंद पढ़ रहा हूं भाई साहब कि दादी माँ का रूप सलोना लगता बड़ा अनूप, दादी माँ का रूप सलोना लगता बड़ा अनूप, और देख उन्हें सुख मिलता ऐसे सर्दी में जो धूप, देख उन्हें सुख मिलता ऐसे जो सर्दी में धूप, भेज रहे हैं निर्मल मन से सौ सौ बार प्रणाम, भेज रहे हैं निर्मल मन से सौ सौ बार प्रणाम, किया धरती को पावन धाम, किया धरती को पावन धाम।
जी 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 जी, क्या बात है,
ऐसी दादी जानकी को मैं अपने दिल से बिल्कुल अपनी श्रद्धा के सुमन अर्पित करते हुए मैं अपना स्थान ग्रहण करता हूँ। आपसे इजाज़त चाहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद जी, धन्यवाद निर्मल भैया, भरतपुर से पधारे हुए वरिष्ठ साहित्य के हस्ताक्षर। बहुत अच्छी रचना सुनाई भाई साहब आपने, और शेक्सपियर को उद्धत किया। All the world is a stage and man and women are merely actors and actress. ये सारी धरती एक रंगमंच है और हम सब उस पर अभिनय करने वाले अभिनेता या अभिनेत्रियां हैं। ये शेक्सपियर ने लिखा और यही बात कठपुतली उससे उससे बोली, सेम बात आपकी बात, आपने शेक्सपियर को कोट किया, दादी ने अपने अपने तरीके से, दीदी ने कोट किया, तुलसीदास जी ने अपने तरीके से कोट किया कि उमा दारू जो शित की नाई और सब ही नचावत राम गोसाई। ये भी कठपुतली है भाई साहब, है ना, वो उधर ही बागडोर तो है, तो सब हम कठपुतलियां ही हैं। लेकिन एक बात दादी की, दादी जानकी के सानिध्य में दस बीस बार मिलने का सौभाग्य मुझे भी दीदी हासिल हुआ। अक्सर तो एयरपोर्ट पर ही वो मिलती थी, मैं कभी सम्मेलनों के लिए इधर उधर जाना हो और दादी के भी काफ़ी दौरे चलते रहते थे। पहले तो विदेश में थी, बाद में जब वो देश में आई तो अक्सर मुलाकात होती थी। बेटा जो छोटी छोटी बहनें हैं, मैं हमेशा कहता हूँ कि ब्रह्मा कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय में बेटा सबसे बढ़िया गहना है ना, वो दादी जानकी ने भी धारण कर रखा था, जो सबने धारण कर रखा है। और वो ये बेटा कि स्थायी हंसी, वो हमेशा मुस्कुराती रहती थी, हर हाल में मुस्कुराते रहना। सुख दुख समय कृत्वा लाभा लाभो जया जयो, सुख में दुख में हानि में लाभ में जीवन में मरण में यश में अपयश में बाहर भीतर माउंट आबू में दिल्ली में कहीं भी रहो मुस्कुराते हुए रहो बेटा, क्योंकि उससे क्या होती कि समस्याएं हल हो जाती। मुस्कुराहट तो कहते ना कि टेढ़ी होती पर सब समस्याएं तो हल ही कर देती है। तो काव्य क्षेत्र का अदना सेवक एक बात बतलाता है। अब मैं अपना अनुभव सुना रहा हूं भाई साहब। काव्य क्षेत्र का अदना सेवक एक बात बतलाता है, अनुभव जन्य जो मंत्र मिला वो मंत्र यहां जतलाता है। काव्य क्षेत्र का अदना सेवक एक बात बतलाता है, अनुभव जन्य जो मंत्र मिला वो मंत्र यहां जतलाता है। जो हंसता है हंसाता है सौ तीर्थों का फल पाता है। जो हंसता है हंसाता है सौ तीर्थों का फल पाता है, और जो रोता है रुलाता है रावण की तरह जल जाता है। क्योंकि रामचरितमानस ही कहती ना दीदी कि राम का अर्थ तो मुस्कुराहट है और रावण का अर्थ रुलाने वाला है, ये भी रामायण में आता है बेटा। तो अपन राम वाले लोग हैं, अपने को रोने वोने में बेटा कोई अपने अपनी दिशा होनी चाहिए। हमेशा मुस्कुराते रहो, यानी निश्चिंत रहो, परमात्मा पर यकीन रखो। दादी जानकी ने जो चरण चिन्ह बताए हैं उन पर हम सदैव चलने का प्रण करें। आइए दादी को अगली सुमनांजलि समर्पित करने के लिए अपनी स्वस्ति कामनाओं के पारिजातों को दादी की स्मृति के चरणों में अभिमंत्रित कर, सिद्ध कर, समर्पण भाव से उत्प्रेरित करने के लिए मैं प्रेम बहन को आमंत्रित कर रहा हूं, जो भरतपुर से हमारे बीच आई हैं, कि प्रेम बहन माइक्रोफोन के समक्ष आए और आकर दादी के प्रति अपनी विनयांजलि को एक नई शब्दावली देने का सदप्रयास करें। बहुत बहुत स्वागत है प्रेम दीदी आपका।
ओम शांति।
ओम शांति।
जैसा कि हम जानते हैं सभी, हमारे घर में कोई भी प्रियजन आता है व्यक्ति, तो हम उसका कितनी उससे स्वागत करते हैं, उसके लिए फूल दीप लगाते हैं, उसको चंदन। तो परमपिता परमात्मा से बढ़कर हम सब के लिए कौन है? इसीलिए हम सब मिलकर इस वंदनीय मंच पर उनका करते हैं अभिवादन, अभिनंदन, अभिनंदन।
बिल्कुल सही। वाह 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 वाह,
और मंच, मंच पर बैठे मुझे तो बहुत <laughs> बहुत अपने आप को बौना महसूस कर रही हूँ, क्योंकि दीदी दीदी इतने बड़े हैं, सभी वरिष्ठ भाई जो मुझसे अनुभव में, भैया जी सब बहुत बड़े हैं, तो इसलिए मैं उनका भी बहुत दिल से नमन होकर वंदन करती हूँ, अभिवादन करती हूँ। और सभा में हमारे बाबा के फरिश्ते स्वरूप जो सभी ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारियाँ हैं, उनका भी मैं स्वागत करती हूँ।
बहुत अच्छा दीदी, स्वागत है। वाह वाह
बाबा को बनाया था उन्होंने अपने मन का मीत, बाबा को बनाया था उन्होंने अपना मन का मीत, तभी तो हमेशा हर पल गाती रहती थी दादी खुशियों भरे गीत।
जी, क्या बात, क्या बात।
बाबा भी प्यार से उनको कहते थे जनक दुलारी, बाबा भी उनको कहते थे प्यार से जनक दुलारी।
हम्म,
दादी आप हम सबकी अति हो प्राणों से और रहोगी हमेशा प्राणों से, सब ब्राह्मण परिवार की प्यारी, बहुत प्यारी, बहुत प्यारी।
वाह दीदी वाह।
ये विश्व विख्यात थी अपनी जानकी दादी, विश्व विख्यात थी दादी जानकी, क्योंकि गुण विशेषताओं से भरपूर गुणों की खान थी जानकी दादी।
जी।
विश्व विख्यात थी अपनी जानकी दादी, क्योंकि गुण विशेषताओं से भरपूर थी दादी जानकी।
जी दीदी, वाह।
कहते सब उनको ब्रह्मा कुमारी, कहते सब उनको ब्रह्मा कुमारी, पर हमारे लिए माँ से बढ़कर एक शब्द है दादी। ऐसी ममता की मूरत और करुणामयी थी अपनी जानकी दादी, ऐसी ममता की मूरत करुणामयी थी अपनी जानकी दादी। जैसा कि हम सभी देखते हैं, जब हम आते थे दादी से बाबा मिलन में, तो दादी की वो इतनी बच्चों जैसी खिलखिलाहट वाली जो हंसी होती थी, वो आज भी ऐसे लगता है जैसे दादी हमारे सामने अभी भी हों। दादी की वो खिलखिलाहट वाली मासूम सी हंसी और वो छोटे नन्हे नन्हे पैरों से मंच पर आना जैसे फरिश्तों की तरह, तो वो सब बातें बहुत याद आती हैं। तो उसमें मैंने छोटे से दो दो लाइनें लिखने की कोशिश की है दादी के लिए। औरों के होठों को मुस्कान देकर मुस्कुराती थी दादी, सबको वरदानों से भरपूर करके भरपूर हो जाती थी जानकी दादी।
मुस्कुराती थी दादी।
कहते सब उनको ब्रह्मा कुमारी, परंतु हमारे लिए माँ से बढ़कर एक शब्द है दादी। ऐसी ममता की मूरत करुणामयी थी अपनी जानकी दादी।
जी दीदी।
कहते हैं कर बुलंद खुद को इतना कि खुदा तुझसे पूछे कि बोल तेरी रजा क्या है।
जी जी, वाह वाह वाह,
तो दादी के जो हौसले थे वो अपने आप में एक अनूठे थे। तो इस पे एक दो लाइन लिखने की कोशिश की है। इरादे नेक हौसले बुलंद, हवाओं का रुख मोड़ने वाली थी जानकी दादी।
क्या बात है, वाह।
इरादे नेक हौसले बुलंद, हवाओं का रुख मोड़ने वाली थी जानकी दादी। और अगर बात हो बाबा की श्रीमत की, और अगर बात हो बाबा की श्रीमत की, तो जमी से एवरेस्ट की चोटी पर नदी को ले जाती थी दादी। ना उन पे कोई घोड़ा था उस समय सुविधाओं के आधार पर, ना उन पे कोई घोड़ा था, ना था उन पे कोई हाथी, नम्रता की ही रखती थी वो अपने पास सदा सवारी।
जी जी, घोड़ा था। वाह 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 वाह।
ना उन पे कोई घोड़ा था, ना उन पे था कोई हाथी, वो नम्रता की ही रखती थी सदा अपने पास सवारी।
वो भगवान को रखती थी सदा अपने साथ बनाकर साथी, ज्ञान तलवार रखती थी हमेशा अपने साथ में, इतनी ऊंची थी दादी अपने आप में ख्याति, तभी तो माया भी उनके आगे नतमस्तक हो जाती।
नतमस्तक हो जाती। जी जी दीदी।
कहते हैं सब उनको ब्रह्मा कुमारी, परंतु माँ से बढ़कर एक शब्द है दादी। ऐसी ममता की मूरत करुणामयी थी अपनी दादी।
जी दीदी।
उम्मीदों का दामन छोड़ा नहीं उन्होंने, जलाकर रखी हमेशा श्रेष्ठ संकल्पों की बाती, जलाकर रखती थी हमेशा श्रेष्ठ संकल्पों की बाती। परिस्थितियों के झोंके कितने भी आए, परिस्थितियों के झोंके कितने भी आए, ना हारने दिया किसी को, ना खुद ने हार मानी।
जी दीदी, वाह वाह वाह
परिस्थितियों के झोंके कितने भी आए, ना हारने दिया किसी को, ना खुद ने हार मानी। कहते हैं सब उनको ब्रह्मा कुमारी, परंतु माँ से बढ़कर एक शब्द है दादी। ऐसी ममता की मूरत करुणामयी थी अपनी जानकी दादी।
वाह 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 दीदी, वाह प्रेम दीदी, बहुत अच्छा। आप थी प्रेम बहन, आपने दादी के प्रति अपनी भावनाओं का इजहार किया और इजहार भावनाओं के बीच आपने उर्दू की दो पंक्तियों का भी इस्तेमाल किया कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर के पहले खुदा खुद बंदे से पूछे कि बता तेरी रजा क्या है। अच्छा, इसको दूसरे तरीके से भी कहा जा सकता है कि खुदी को कर बुलंद इतना कि चढ़ बैठ हिमालय पर, और जब लगने लगे ठंड तो खुदा खुद बंदे से आके पूछे कि बता तेरी रजाई कहां है। वही बात, वह कहने के अंदाज तरी अलग अलग है ना, कहने के तरीके अंदर। तो क्या है, देखो बहनों, भाइयों, देवियों और सज्जनों, ये ये इसलिए कि एक बार काव्याचार्य भर्तरी से प्रश्न किया, ऐसे बच्चे बैठे थे, बाबा के बच्चे बैठे हैं, किसी ने प्रश्न किया कि ये बताओ संसार में मनुष्य कितने तरह के होते हैं? तो भर्तरी ने उत्तर दिया दो तरह के होते हैं। तो सामने वाले ने पूछा कि वो दो टाइप कौन कौन सी होती है मनुष्य की? तो भर्तरी ने कहा कि एक तो बुद्धिमान होते हैं। तो उसने कहा ठीक, यस सर, दूसरे कौन होते हैं? तो उसने कहा दूसरे मूर्ख होते हैं। क्योंकि अच्छा, बुद्धिमान और मूर्ख की परिभाषा क्या है? तो भर्तरी ने एक श्लोक लिखा। भर्तरी पहली लाइन में कहता है, है दीदी, पहली लाइन में कि काव्य शास्त्र विनोदेन कालो गच्छति धीमताम। जो काव्य लिखकर और काव्य सुनाकर और आप काव्य सुनकर अपना समय बिताते हैं, अपना समय व्यतीत करते हैं, वो सार्थक समय होता है। इसलिए ये सार्थक समय को जीने वाले लोग बुद्धिमान कहलाते हैं। ये भर्तरी कहता है। इसका अर्थ क्या हुआ कि अपन जितने बैठे हैं अपन तो इंटेलिजेंट हैं, ये जितने सुन रहे हैं ये भी इंटेलिजेंट हैं, दोनों इंटेलिजेंट है, तो अपन बुद्धिमान लोग हैं सब यहाँ है, बुद्धिमानों की महफिल है। तो काव्य शास्त्र विनोदेन कालो गच्छति धीमताम, अपन विद्वान है भैया, अपन।
अपन मतलब भरतरी कह रहे हैं ना, अपन थोड़ी कह रहे हैं। और वो कौन मूर्ख कौन दीदी? व्यसनेन च मूर्खाणाम निद्रया कलहेन वा। पूरा श्लोक है, काव्य शास्त्र विनोदेन कालो गच्छति धीमताम व्यसनेन च मूर्खाणाम निद्रया कलहेन वा। मूर्ख कौन होता है बेटा? जो व्यसन में, व्यसनेन च मूर्खाणाम निद्रया, सोने में ए लपक के सोना, उठना ही नहीं। अगर अमृत बेला निकल जाए, सूरज माथे पे आ जाए, जगह जगह के परेशान लोग उठे ही नहीं, ये मूर्खता की निशानी है भाई साहब। तो व्यसनेन च मूर्खाणाम निद्रया कलहेन वा, निद्रा में और कलह में, आपस में लड़ने में जो समय बिताते हैं वो मूर्ख कहलाते हैं। तो बड़ी छोटी सी बात है, कविता जो है वो बुद्धिमानों की विधा है, इसे लिखना, इसे सुनना, इसे सुनाना। और यही बात दीदी ने अपने तरीके से कही, सब आप सब ने अपने तरीके से कही। अब मैं अगली पायदान पर जिस भाई को आमंत्रित करना चाहता हूँ वो बड़े अच्छे गीतकार हैं, मधुबन में रहते हैं, बहुत सारी कैसेट्स उनकी निकली है, किताबें भी प्रकाशित हुई है। सतीश भाई उनका नाम है, वो ब्रह्मा कुमार हैं, वो भारतवर्ष में रहते हैं, भारतवर्ष के एक प्रदेश राजस्थान में रहते हैं, राजस्थान के एक नगर माउंट आबू में रहते हैं। माउंट आबू में एक विशिष्ट जगह जो है मधुबन, वो वहाँ पर रहते हैं और वहाँ का पिन कोड नंबर चार पाँच दो शून्य शून्य आठ होता है। तो मैं उन्हें ही आमंत्रित कर रहा हूँ कि वो आए और आकर अपनी रचना का पाठ करें। आदरणीय सतीश भैया, तालियां।
हम सबके प्राण प्यारे परमपिता परमात्मा शिव बाबा और उनकी परम लाडली, उनका ही स्वरूप आदरणीय दादी जानकी जी और उन सब के स्नेह की छत्र छाया में पलने वाले आज के इस एपिसोड में, आज के इस समारोह में सभी उपस्थित सभी भाई बहनें, ब्रह्मावत्स, हमारे कविगण और हमारे मंच संचालन के लिए एक विशेष विभूति, इनकी तो जितनी तारीफ की जाए, जितनी प्रशंसा की जाए वो नगण्य है, उसको कितना भी किया जाए कम ही होगा। सच पूछा जाए तो दादी जानकी जी एक ऐसी उदार मना,
जी भैया,
विश्ववंदनीय और सर्व के लिए स्तुत्य, प्रातः स्मरणीय महामना दादी जी, उनके लिए जो भी शब्द कहा जाए सब कम हो जाता है। मेरा ये सौभाग्य रहा कि इन दादियों के साथ कई वर्षों तक रहे साथ में, और मुझे तो पल पल दादी जी के साथ अंग संग जब भी रहे तो राजीव भाई क्या बताएं, ये ख्याल में आता है कि दादियों ने इतना प्यार से इस परिवार को सींचा है, वो अपने स्नेह की छाया में लिया है कि हमारे नयन तो उनके स्नेह में गीले हो जाते।
जी भैया, जी भैया, वाह वाह वाह, बिल्कुल सही भैया, बिल्कुल सही भैया जी।
मुझे याद है एक बार कुछ गीतों की रचना हुई थी, meditation सेवन और डिवोशनल नाइन, बहुत अच्छे गीत बन के आए थे। तो दादी जी हमको शांति स्तंभ के पास मिली और शांति स्तंभ के पास जब मिलती है तो सामने दादी आती है और मैं शांति स्तंभ से आगे क्रॉस होता हूँ। बड़ी घड़ी है, उसके नीचे मुलाकात होती है।
जी जी।
दादी कहती है, सतीश ये बता, तेरी आत्मा मेरे अंदर आ जाती है कि मेरी आत्मा तेरे अंदर आ जाती है?
जी जी जी।
जो हम दादियाँ बोलती है वही तो लिखता है।
हाँ हाँ,
ये दादी जी के वाक्य सुन के
क्या बात, वाह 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 सतीश भाई, धन्य हैं आप, धन्य हो भैया, धन्य हो,
मैंने कहा, दादी ये आपकी महिमा है, आप महिमावान हैं, आप सबको इतना प्यार देती हैं, सम्मान देती हैं, कहाँ आप और कहाँ मैं।
क्या बात।
लेकिन दादी बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं, प्रयास तो यही होता है दादी जो आप बोलती हैं वही शब्दों में उतरता है। बहुत गीत लिखे दादी, जब भी दादी देखती थी आ जाओ स्टेज पर आ जाओ, लेकिन आज उनके लिए कहने के लिए मेरे पास शब्द नहीं।
जी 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 जी।
कैसे कह दूं वो नहीं रहे,
जी,
कैसे कह दूं वो नहीं रहे, यादों में सदा जो रहते हैं। कैसे कह दूं वो नहीं रहे, यादों में सदा जो रहते हैं, जो जीते हैं औरों के लिए वो अमर सदा ही रहते हैं। यादों में जो जीते हैं औरों के लिए वो अमर सदा ही रहते हैं।
वाह वाह वाह, वो अमर सदा ही रहते।
अध्यात्म जागृति लाने वाली जिन्हें जानकी दादी कहते हैं, अध्यात्म जागृति लाने वाली जिन्हें जानकी दादी कहते हैं, विश्व वंदनीय माँ को शत शत नमन हम करते हैं, शत शत नमन हम करते हैं, शत शत नमन हम करते हैं।
जी। वाह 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 सतीश भैया, नमन भैया नमन।
यूं जमाने में अनेकों जन्म लेती जिंदगी, यूं जमाने में अनेकों जन्म लेती जिंदगी, पर जो जिए औरों लिए उस जिंदगी को बंदगी, उस जिंदगी को बंदगी, उस जिंदगी को बंदगी।
जी, जी, उस जिंदगी को बंदगी।
दादी जी सर्वथा स्तुत्य हैं। दादी जी का पल पल एक एक बात हम सबको जीने की प्रेरणा देता है।
जी जी।
और दादी जी की नज़र एक ज़र्रे पे पड़ती थी तो ज़र्रा जो है वो चमक कर सूरज जैसे चमकने लगता था।
जी जी।
ये दादी जी की खूबी थी। दादी जी ने तराशा। मुझे पूरा याद है दादी जी अमृत वेले का योग पक्का करती थी।
जी।
मैं दुबई में भी गया था तो तेईस किलोमीटर से आकर के मैं बैठता था, या पहले भी आके मैं बैठ जाता था, लेकिन जब तक मैं बैठूं तो उसके पहले दादी बैठ लेती थी चार बजे योग कराने के लिए, और कहती थी मैं बैठूं तो तू आके बैठ जा।
जी। हाँ हाँ जी,
मैं बैठता था दादी के पास। वो जो वाइब्रेशंस मिलते थे, चालीस वर्ष माउंट में हो गए, लेकिन इन दादियों की इन्हीं प्रेरणाओं ने मुझे विदेशी भाई बहनें अमृत बेला ब्रदर कहते हैं।
क्या बात है, वाह।
ये मेरा सौभाग्य है कि अगर ये यहाँ पर है तो ज़रूर सामने बैठ के meditation गाइड करेगा।
अच्छा जी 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 भैया, जी भैया
और दादी जी की वही प्रेरणा बराबर मिलती रही कि 40 वर्ष हो गए अमृत बेला कभी मिस नहीं किया।
जी जी जी
ये दादियों की देन है, ये मेरा कुछ नहीं।
जी जी
उन्होंने सामने करके बताया कि बच्चे तुमसे अगर प्यार है तो मेरे लिए गीत गाता है तो उससे कुछ फायदा नहीं है, जो मैं कर रही हूँ वो करके दिखा।
हाँ हाँ जी जी क्या बात है भैया, वाह वाह वाह, हाँ क्या जी जी
और वो सीखा, वो जीवन में चला, वो मिला। चलिए सुनाता हूँ दादी जी के प्रति। चाहे कितने कसीदे पढ़े जाएं, चाहे लाखों गीत लिखे जाएं, चाहे कितने कसीदे पढ़े जाएं, चाहे लाखों गीत लिखे जाएं, वो सागर सी गहरी दादी, हम था तेरी कब ना पाए, हम था तेरी कब ना पाए।
जी
ओ दादी तुम सा कोई नहीं, वो दादी तुम सा कोई नहीं, ओ दादी तुम सा कोई नहीं, वो दादी तुम सा कोई नहीं।
वाह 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 वाह, क्या बात है सतीश भाई, वाह।
मानो मन का है गरल पिया, सबको सदा ये सुख दिया। मानव मन का है गरल पिया, सबको सदा ये सुख दिया। देख लिया हमने जग सारा, पर देखा तुम सा कोई नहीं। ओ दादे तुम सा कोई नहीं, ओ दादे तुम सा कोई नहीं, ओ दादी तुम सा कोई नहीं, ओ दादे तुम सा कोई नहीं।
क्या बात है, वाह वाह
जग में थी पर जग से न्यारी, जैसा दीदी ने कहा कि न्यारी तो न्यारी थी, हाँ, लेकिन सबकी प्यारी रही।
जी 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 न्यारी प्यारी बिल्कुल सही। जी जी
जग में थी पर जग से न्यारी, सबकी थी पर सबसे प्यारी। जग में थी पर जग से न्यारी, सबकी थी पर सबसे प्यारी। मस्त फकीर तुमको विदेही, जनक थे कहते तुमको स्नेही। मस्त फकीर तुमको विदेही, जनक थे कहते तुम स्नेही। बेगमपुर के तुम बादशाह, बेगमपुर के तुम बादशाह, वाह वाह तुम सा कोई नहीं, दादी तुम सा कोई नहीं, ओ दादी तुम सा कोई नहीं, ओ दादी तुम सा कोई नहीं।
कोई नहीं, कोई नहीं।
ओम शांति के धुन लगाती, मेरा बाबा मंत्र सुनाते थे। ओम शांति की धुन लगाती थी, मेरा बाबा मंत्र सुनाते थे।
हाँ, आप सही,
मैं हूँ कौन मेरा कौन, सबको भेद बताते थे। मैं हूँ कौन मेरा कौन, सबको भेद बताते थे।
क्या बात है, वाह।
खूबियों की खूबा ओ दादी, खूबियों की खूबा ओ दादी, सेवा बिन तुम सोई ही नहीं, सेवा बिन तुम सोई ही नहीं, दादी तुम सा तो कोई नहीं, ओ दादी तुम सा कोई नहीं, ओ दादी तुम सा कोई नहीं।
हाँ, हम्म, सोई नहीं।
तन से जो सेवा रही हुई, तुम वतन से करने को चली। तन से सेवा जो रही हुई, तुम वतन से करने वो चली। वो शांति की देवी सब में शांति शक्ति भरने चली। वो शांति की देवी सब में शांति शक्ति भरने चली।
वाह वाह
जान से प्यारी जान की दादी, जान से प्यारी जान की दादी, ऐसा फरिश्ता कोई नहीं, ओ दादी तुम सा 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 कोई नहीं।
वाह
अध्यात्म ज्ञान विज्ञान पताका, अध्यात्म ज्ञान विज्ञान पताका, जग में फहराने वाली, प्रभु प्रेम और विश्व शांति का हे मार्ग दिखलाने वाली। जान से प्यारी जान की दादी, हर धड़कन एक साथ कहेगी, विश्व वंदनीय दादी माँ, तुमको दुनिया याद करेगी।
वाह वाह वाह।
विश्व वंदनीय दादी माँ तुमको दुनिया याद करेगी। एक विशाल महिला संगठन की संभाले बागडोर, एक विशाल महिला संगठन की संभाले बागडोर।
वाह।
हर जीवन में सुख शांति हो, संदेश गुंजाया चहूँ ओर। हर जीवन में सुख शांति हो, संदेश गुंजाया चारों ओर। गीता ज्ञान और राजयोग की बहाए गंगा और बहेगी। विश्व वंदनीय दादी माँ तुमको दुनिया याद करेगी। विश्व वंदनीय दादी माँ तुमको दुनिया याद करेगी। भारत की महान संस्कृति का जग में है ऊंचा नाम किया। भारत की महान संस्कृति का जग में ऊंचा है नाम किया। सर्वश्रेष्ठ स्थिर मना का सौ वर्ष से ज्यादा काम किया।
वाह वाह।
सर्वश्रेष्ठ स्थिर मना बनकर सौ वर्ष से ज्यादा काम किया। कोटि कोटि जनमानस में, कोटि कोटि जनमानस में कीर्ति तुम्हारी अमर रहेगी। विश्व वंदनीय दादी माँ तुमको दुनिया याद करेगी।
वाह।
विश्व वंदनीय दादी माँ तुमको दुनिया याद करेगी।
वाह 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 सतीश भाई, बहुत बहुत धन्यवाद सतीश भाई। हमारी कल्चरल विंग के कोऑर्डिनेटर हैं, प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय के मधुबन में निवास करते हैं। आपका बहुत बहुत अभिनंदन है। दादी को लेकर बड़ी भाव प्रणव रचना आपने जनता जनार्दन के सामने इस स्क्रीन के माध्यम से पेश की। और गॉडलीवुड हमारे इस स्टूडियो का जो नाम है, जहां से ये प्रोडक्शन होकर पूरे विश्व के ब्रह्मा बाबा के प्रेमियों के स्क्रीन पर जाकर स्क्रीन के माध्यम से उनके दिल तक दस्तक देता है। उस godlywood studio को भी सलाम होना चाहिए जो इतनी इतनी नेक समिधा को इस यज्ञ में घर घर तक पहुंचाने का हलफ उठाए हुए है। तो बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं सतीश भाई हमका आपका कि दादी के लिए तो सारे अल्फाज भी छोटे हैं, अर्थ भी छोटे हैं, लेकिन जब कहना ही हो तो कहा जा सकता है कि जब सूरज हो कुछ डरा डरा, जब सूरज हो कुछ डरा डरा और मरा मरा हो उजियारा, जब सूरज हो कुछ डरा डरा और मरा मरा हो उजियारा, चैतन्य नहीं हो चिंगारी जब बुझा बुझा हो अंगारा, जब बुझा बुझा हो अंगारा, तब समझो शिविर कहीं कोई चलता है गुप्त अंधेरे का। जब सूरज हो कुछ डरा डरा और मरा मरा हो उजियारा, चैतन्य नहीं हो चिंगारी जब बुझा बुझा हो अंगारा, तब समझो शिविर कहीं कोई चलता है गुप्त अंधेरे का, संभवतः मावस घोंट रही है कंठ सुजान सवेरे का, तब जिसने सेवा व्रत धारा हो, तब जिसने सेवा व्रत धारा हो, वो देवी आगे आती है और बीके मशाल की धारण कर जानकी बन जाती है, बीके मशाल को धारण कर जानकी बन जाती है। तो ऐसी आदरणीय दादी जानकी, ऐसी मुअज्जिज आदरणीय जानकी दादी, आदरणीय रिस्पेक्टेड दादी जानकी हैं। जब दादी हम कहते हैं तो लोग कहते हैं कि दादी ने नेतृत्व दिया, इतने साल तक नेतृत्व दिया। मैं तो मानता ही नहीं कि उन्होंने नेतृत्व दिया। अरे दादी ने तो सारी दुनिया को मातृत्व दिया, जो जो मातृत्व से आप्लावित थी वो वो है दादी जानकी। भाई साहब जानकी वो तो माँ का नाम है। त्रेता युग से हम जानकी के नाम के साथ माँ ही जोड़ते हैं, माता जानकी को प्रणाम करते हैं। तो देवियों सज्जनों, इस Kavya Sarita के अंतिम पायदान की तरफ मैं जा रहा हूं और जो भाई हैं उनका नाम ही हरिओम है। और जब हरिओम होता है तो हरिओम हरि, हरिओम हरि, हरिओम हरि। नारद मुनि भी ये करताल लेकर जाते हैं, तो मैं उन्हें इन चार पंक्तियों के साथ बुलाऊंगा कि शब्दों की सरिता का घाट कह दूं तो गलत नहीं होगा। हरिओम भैया, शब्दों की सरिता का घाट कह दूं तो गलत नहीं होगा, भावों की धारा का पाठ कह दूं तो गलत नहीं होगा। और भरतपुर से आए हरिओम भैया को काव्य मंच का सम्राट कह दूं तो गलत नहीं होगा। आदरणीय हरिओम भाई, आप आए और अपनी रचनाओं का पाठ करें।
Kavya Sarita के एक विशेष आध्यात्मिक एपिसोड, एक ऐसी महान शख्सियत दादी जानकी के स्मृति, उनको याद कर रहे हैं हम, उनका स्मरण कर रहे हैं। मैं सर्वप्रथम उन्हें नमन करता हूँ, हृदय की गहराइयों से उनका वंदन करता हूँ।
वाह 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 हरिओम जी वाह
हमारी इस Kavya Sarita की नैया के खवैया डॉक्टर राजीव जी, बहुत श्रेष्ठ संचालन, बहुत कैसे ही किसी भी मनोदशा के कवि को बहुत अच्छी बात कहने के लिए प्रेरित करने में महारत हासिल है आपको। मैं और बहुत गीतों के सुकुमार आपके सतीश भैया जी, निर्मल जी, मैं चार पंक्तियों से बात शुरू करता हूं। और ऐसे व्यक्तित्व जिन्होंने समाज को कुछ दिया है, वंदनीय अभिनंदनीय वही व्यक्तित्व होते हैं जो अपना सब कुछ देकर पूजनीय हो जाते हैं, बहुत ऊपर तक जिनकी कांति विश्व भर में फैली होती है।
जी, सही बात, सही बात, सही बात,
ऐसी दादी जी को नमन करते हुए, तेज अनल आतप से तपता स्वर्ण तभी कुंदन होता है।
वाह वाह,
तेज अनल आतप से तपता स्वर्ण तभी कुंदन होता है, जो दीनों की पीड़ा हरता उसका जगवंदन होता है।
क्या बात, बढ़िया है।
तेज अनल आतप से तपता स्वर्ण तभी कुंदन होता है, और जो दीनों की पीड़ा हरता उसका जगवंदन होता है। आसपास वन को महकाए वह सच्चा चंदन होता है, और परहित में जो खुद मिट जाए उसका अभिनंदन होता है।
वाह वाह वाह,
परहित में जो खुद मिट जाए उसका अभिनंदन होता है।
अभिनंदन है, स्वागत है।
मैं चूंकि ये पथ, ये मार्ग, सेवा का मार्ग, त्याग का मार्ग, ये बहुत बड़ा है। दादियों ने कितना संघर्ष किया हुआ तब जाके ये बाबा का साम्राज्य खड़ा हुआ है। आज विश्व भर के आध्यात्मिक जगत के लोग प्रेरित हो रहे हैं।
जी।
यूं तो सबके जीवन का अनुबंध अलग है, यूं तो सबके जीवन का अनुबंध अलग है, किंतु कटीले फूलों का मकरंद अलग है।
जी, क्या बात, क्या बात।
यूं तो सबके जीवन का अनुबंध अलग है, किंतु कटीले फूलों का मकरंद अलग है। और विषम काल में लड़ने वाले ही जय पाते, कठिन राह पर चलने का आनंद अलग है।
वाह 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 वाह,
इस आनंद की प्राप्ति के लिए इन दादियों ने, ब्रह्मा बाबा ने ये साम्राज्य खड़ा किया और आज पूरी दुनिया भर में ये प्रकाश आलोकित हो रहा है। मैं एक गीत उनके
स्वागत है भैया,
स्मृति में रख रहा हूं। मैं चाहता हूं अगर आप, आप आशीष देंगे, आप तालियां एक बार जोरदार बजाकर मुझे आदेश कर दें।
स्वागत है भैया, स्वागत है, स्वागत।
भैया मैं चाहता हूं कि ये थोड़ा
हरिओम भाई।
बाबा की जो कृपा पात्र दादियां हैं उन्हीं को ये श्रेयस मिला है, ये गौरव मिला है, ये स्थान मिला है।
बाबा का आशीष मिला तो आप बनी सुरभित चंदन।
हम्म।
बाबा का आशीष मिला तो आप बनी सुरभित चंदन। पूज जानकी दादी जी का करते हैं शत शत वंदन। पूज जानकी दादी जी का करते हैं शत शत वंदन। आज आपकी पावन यादें प्रेरित करने आई हैं।
हाँ,
आज आपकी पावन यादें प्रेरित करने आई हैं।
प्रेरित करने आई है।
मन को शीतल कर दें ऐसी प्रेम फुहारें लाई हैं। मन को शीतल कर दें ऐसी प्रेम फुहारें लाई हैं। ज्ञान सिंधु में गोता लेकर, ज्ञान सिंधु में गोता लेकर धन किया तन मन जीवन।
हम्म,
पूज जानकी दादी जी का करते हैं शत शत वंदन।
क्या बात है,
पूज जानकी दादी जी का करते हैं शत शत वंदन।
बहुत अच्छा भैया, वाह।
राजयोग के साथ आपने कर्मयोग साधन साधा।
हम्म,
राजयोग तो सीधे सीधे परमात्मा से मिलाने के लिए आपका एक साधन है, लेकिन उसके से बड़ा कर्मयोग, ये कर्मयोग का ही परिणाम है जो इतना बड़ा साम्राज्य बाबा का खड़ा हुआ है। राजयोग के साथ आपने कर्मयोग साधन साधा, बाबा का संदेश सुनाकर दूर करी सबकी बाधा।
वाह वाह।
राजयोग के साथ आपने कर्मयोग साधन साधा, बाबा का संदेश सुनाकर दूर करी सबकी बाधा।
जी भैया।
जीवन मूल्यों के संदेशों, जीवन मूल्यों के संदेशों से बिखराई थी मलय पवन।
हाँ,
पूज जानकी दादी जी का करते हैं शत शत वंदन।
वाह वाह,
पूज जानकी दादी जी का करते हैं शत शत वंदन।
बहुत अच्छा, स्वागत है भैया।
और देखिए साहब, बाबा का आदेश मिला तो ज्ञान मार्ग का वर्ण किया।
हम्म,
बाबा का आदेश मिला तो ज्ञान मार्ग का वर्ण किया।
वाह वाह,
उनके पावन आदर्शों का पग पग पर अनुसरण किया।
हाँ,
बाबा का आदेश मिला तो ज्ञान मार्ग का वर्ण किया।
क्या बात, वर्ण किया,
उनके पावन आदर्शों का पग पग पर अनुसरण किया। पाया है अनमोल खजाना अरे पाया है अनमोल खजाना, अर्पित करके तन मन धन।
वाह, क्या बात है
पूज जानकी दादी जी का करते हैं शत शत वंदन।
जी।
पूज जानकी दादी जी का करते हैं शत शत वंदन। और अंतिम स्पर्श गीत का इसके साथ अब मेरी भावांजलि पूरे मन के साथ और आप सब लोगों की ओर से रख रहा हूँ।
स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है।
सुने साहब। शब्दों के कुछ फूल सजा कर भावांजलि भर लाया हूँ।
हम्म हम्म हम्म,
शब्दों के कुछ फूल सजा कर भावांजलि भर लाया हूँ। दादी जी के शुभ कर्मों का वंदन करने आया हूँ।
वाह वाह।
शब्दों के कुछ फूल सजा कर भावांजलि भर लाया हूँ। दादी जी के शुभ कर्मों का वंदन करने आया हूँ।
वाह,
प्रेम शांति संदेश सुना कर, प्रेम शांति संदेश सुना कर मोहित कर गई जनगण मन।
हाँ, वाह वाह।
पूज्य जानकी दादी जी का करते हैं शत शत वंदन। बाबा का आशीष मिला तो आप बनी सुरभित चंदन। पूज्य जानकी दादी जी का करते हैं शत शत वंदन।
वाह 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 वाह
पूज्य जानकी दादी जी का करते हैं शत शत वंदन।
वाह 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 वाह। बहनों और भाइयों, हरिओम जी ने अपनी भावांजलि को बहुत ही सार्थक शब्दांजलि में गूंथ कर आपके समक्ष प्रस्तुत किया। मैं उनकी रचना धर्मिता और उनके भावना प्रधान वाक्यावली को प्रणाम करता हूं। और आठ पंक्तियों के साथ आज के इस एपिसोड को समापन की तरफ हम ले चलेंगे। आठ पंक्तियां की दादी की याद कब कब, वो से तो हमेशा ही आती है, लेकिन याद की भी एक अपनी वेलोसिटी होती है। कभी वो सघन हो जाती है, कभी वो और ज्यादा सघन हो जाती है। तो कब कब याद आती है। यदि आपको भी लगे कि ये ऐसी याद तो आपको भी आ सकती है, आती ही होगी, तो फिर दादी की याद को वही साहब एक महोत्सव बनाइएगा, क्योंकि उन्होंने जीवन को देह त्यागने वाली बात को भी एक उत्सव के रूप में ही ग्रहण करने की बात कही थी। तो यहां से शुरू कर रहा हूं मनोरमा दीदी मैं कि उमड़ घुमड़ कर बदली जब, उमड़ घुमड़ कर बदली जब सावन का संदेशा लाती है। उमड़ घुमड़ कर बदली जब सावन का संदेशा लाती है, छमछम करती बूंद बूंद दादी की याद दिलाती है। उमड़ घुमड़ कर बदली जब सावन का संदेशा लाती है, छमछम करती बूंद बूंद दादी की याद दिलाती है। जब रात अंधेरी साए साए, जब रात अंधेरी साए साए मन में डर उपजाती है, जब रात अंधेरी साए साए मन में डर उपजाती है, दादी की याद की प्रेमिल थपकी नव साहस भर जाती है। दादी की याद की प्रेमिल थपकी नव साहस भर जाती है। जब रात अंधेरी साए साए मन में डर उपजाती है, दादी की याद की प्रेमिल थपकी नव साहस भर जाती है। जब चूल्हे पर पकती रोटी की, जब चूल्हे पर पकती रोटी की खुशबू दिल तक आती है, जब चूल्हे पर पकती रोटी की खुशबू दिल तक आती है, समता ममता क्षमता दादी नयन मेरे भर जाती है। समता ममता क्षमता दादी नयन मेरे भर जाती है। टॉफी खाते हुए कोई नन्ही छोटी सी बिटुकली है सब, टॉफी खाते हुए कोई नन्ही जब टीली लिली चिढ़ाती है, ए टीली लिली लिली, ए टॉफी खाते हुए कोई नन्ही जब टीली लिली चिढ़ाती है, तो मुरली सुनाती माँ की ममता गीत सुरीले गाती है। मुरली सुनाती माँ की ममता गीत सुरीले गाती है। तू तो चली गई है नभ में, व्यक्त से अव्यक्त केवल देह, वो तो हमारे भाई साहब चिरंतन है, पर तू तो चली गई है नभ में, तू तो चली गई है नभ में, पर चंद्र किरण जब आती है, तू तो चली गई है नभ में, पर चंद्र किरण जब आती है, तो चंदा मामा दूर की लोरी जानकी बन छा जाती है। चंदा मामा दूर की लोरी जानकी बन छा जाती है। तो जानकी दादी को हम बहुत ही स्नेह के साथ, आदर के साथ, अधिकार के साथ सादर नमन करते हैं और परमपिता से प्रार्थना करते हैं कि उनका आशीर्वाद जैसे दादी पर रहा वैसे सारे बच्चे बच्चियों पर समान वृष्टि करता ही है और करता ही रहेगा, क्योंकि दोष तो हमारी गागर का है, वो तो सागर है और वो तो बरसाता है सब पर। अपनी गागर औंधी पड़ी हो भैया तो फिर बरसाने वाले का क्या दोष। तो ये प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय का ये जो godlywood studio है, इसका एक ही काम है कि उल्टी पड़ी हुई गागरों को सीधा कर दो ताकि परमात्मा कृपा की वृष्टि गागरों में समाहित हो सके। इन्हीं शब्दों के साथ आज दादी जानकी की स्मृति को समर्पित इस Kavya Sarita कार्यक्रम को समापन करने की, इति श्रीमद रेवा खंडे करने की मैं प्रोफेसर राजीव शर्मा आप सभी से आज्ञा लेता हूं। परमात्मा आपको सदा तेजस्वी रखे, यशस्वी रखे, ओजस्वी रखे, मनस्वी रखे, दीर्घस्वी रखे और आप जहां भी जाएं दादी जानकी की स्मरण करती हुई यादों के गुलदस्ते को न केवल अपने करों से बल्कि अपने मनों से भी चहकाते रहे, महकाते रहे। इन्हीं शब्दों के साथ इजाजत लेता हूं। ओम शांति।